इलाके में बढ़ते अपराधों को लेकर आखिरकार लोगों के सब्र का बांध टूट ही गया। नगर एवं ग्रामीण क्षेत्रों में अपराधियों पर लगाम लगाने में नाकाम पुलिस पर अनदेखी का आरोप लगाते हुए किसानों ने 4 जनवरी से कोतवाली परिसर में धरने का ऐलान किया है, जिससे पुलिस विभाग में हड़कंप मचा हुआ है। किसानों ने दावा किया है कि इलाके में लगातार अपराध बढ़ने से सरकार की भी लोगों के बीच जमकर किरकिरी हो रही है। दरअसल बिजनौर के नजीबाबाद कोतवाली में मजदूरों के साथ मारपीट करने वाले होटल संचालक के खिलाफ तहरीर लेकर पहुंचे लोगों की तहरीर दर्ज न कर उल्टा धमकाने पर लोगों में उबाल आ गया है, जो रात्रि में ही कोतवाली परिसर में नारेबाजी करते हुए धरने पर बैठ गए। गनीमत रही कि रात में ही मौके पर सीओ गजेंद्र पाल सिंह पहुंच गए, जिन्होंने किसी तरह लोगों को समझा बुझाकर शांत किया। किसान नेता ने कोतवाल दिनेश चंद गौड़ पर सरकार की छवि खराब करने का आरोप लगाते हुए कहा कि इलाके में लगातार चोरी, राहजनी और दहेज उत्पीड़न की घटनाएं हो रही हैं और पुलिस की अनदेखी के कारण लोगों को परेशानी झेलनी पड़ रही है, जबकि अपराधियों के हौसले लगातार बुलंद होते जा रहे हैं। किसानों ने समस्या का समाधान न होने पर 4 जनवरी से ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर थाने पर ही धरने का ऐलान किया है। किसानों का कहना था कि बदमाश बेखौफ होकर लोगों के घरों से कीमती सामान चोरी कर रहे हैं, जिससे नागरिकों में भय का माहौल बना हुआ है। इस विषय में जब सीओ गजेंद्र पाल सिंह से कैमरे के सामने घटना की जानकारी करने की कोशिश की गई तो उन्होंने फिलहाल ऑन कैमरा कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया है।
और किसान यूनियन का छोटा सा कार्यकर्ता हूँ। आज अपने 21 साल के अराजनीतिक कैरियर में, क्योंकि हम लोग किसान यूनियन के कार्यकर्ता हैं, राजनीति तो करते नहीं, अपने अराजनीतिक समाज सेवा के काम में 21 साल में पहली बार अपने थाने में इंस्पेक्टर साहब की कारगुजारी, ढीला ढवाली, दरिया दिली के कारण धरना देने पर मजबूर हुए हैं। क्षेत्र में आए दिन चोरी हो रही है, चोर बेखौफ हैं और इतनी ढीला ढवाली FIR करने के लिए तैयार नहीं है। कल ये लोग हमारे कंपनी के एक मालिक हैं, इनकी लेबर को पीटने के बाद एक आदमी ने उनकी मोटरसाइकिल और स्कूटर तक जो है उठा के परसों से अपने यहाँ, यानी कि जब रंगदारी होती है, छीन लिया। FIR छोड़ो, पुलिस उल्टा धमका रही है ना कि आके जो है यहाँ आओ, तुम बदतमीजी कर रहे हो उस आदमी के साथ, और वो कह रहा है कि स्कूटर मोटरसाइकिल जब मिलेगी अब कोई बात है। दहेज प्रथा के मामले हैं, यहाँ कोई सुनने को तैयार नहीं। 4-4 महीने के मामले कहते हैं कि चार्जशीट तो अभी साल साल भर में जाती है। चोरी की रिपोर्ट ये नहीं लिखने के, दहेज हत्या में दहेज कोई काम नहीं करेंगे, 307 में कोई काम नहीं करेंगे, कैसे चलेगा थाना?
हर चीज़ में ढीला ढवाली, हर चीज़ में ढीला ढवाली। यहाँ इंस्पेक्टर साहब का कार्य करने का तरीका बढ़िया नहीं है, आदमी के साथ बदतमीजी करते हैं। जब मैं अभी आया यहाँ, नॉर्मल अपने काम से आया था, देखा कि लोग परेशान और उल्टा सीधा कह रहे हैं कि भाई रिपोर्ट कर लो, बाकी काम तो हमारा है, यानी कि रिपोर्ट दर्ज करके उसके बाद उसके नाम निकाल दोगे। इससे क्षुब्ध होकर हमने हाथों हाथ रात में ही हमें बैठना पड़ा यहाँ, और अपने लोगों की युवा टीम हमारी है बुलाया, साथ में भाई हमारे वरिंदर सिंह है युवा जिला अध्यक्ष है, सरदार सिंह हमारे संदीप सिंह हैं पूर्व युवा के जिला महासचिव हैं, चौधरी जबर सिंह जी हैं, अजमल भाई हैं, अनुज है, सौरभ हैं, सभी लोगों को यहाँ इकट्ठा करके बुलाया गया। क्या जरूरत थी हम रात में यहाँ 11 बजे धरना देंगे? अगर सीओ साहब ना आते तो ये धरना खत्म नहीं होना था। अभी यहाँ बड़े रूप में आ जाता। यहाँ 150 लोग रात में उठ कर आए 11 बजे, इस समय 12:30 बज रहे हैं। अगर ये मामला ना दबता, सीओ साहब जिम्मेदारी ना ले। अभी भी 3 दिन का टाइम दिया गया, 4 दिन का। अगर कार्यों में कोई सुधार नहीं होगा, जिन लोगों के यहाँ चोरी हुई उनकी FIR नहीं लॉन्च होंगी, तो इंस्पेक्टर साहब के यहाँ 4 तारीख में तहसील से ट्रैक्टरों के साथ अंदर आएंगे और यहाँ ही थाने के गेट पर जहाँ हम बैठे थे नीचे।
Time24News के लिए बिजनौर से हाशिम अहमद की रिपोर्ट।
चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।